हमारे किचन में कई ऐसे काले फूड्स है जो सेहत के लिए फायदे मंद होते हैं इनमें कई जरूरी पोशन तत्व भी पाये जाते हैं जो दिल और दिमाग की सेहत को दुरुस्त रखने का काम करते हैं इनके सेवन से सेहत भी अच्छी रहती है आज हम ऐसी ही साथ काली चीजों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं काला अंगूर काले अंगूर में विटामिन C और अंटी ऑक्सिडेंट्स पाये जाते हैं ये तुच्छा को फायदा पहुचाने का काम करते हैं कैंसर से लड़ने में भी मददगार होता है काली चाय काली चाय सेहत के लिए फायदेमंद है इसमें अंटी ऑक्सिडेंट्स पाये जाते हैं जो फ्री रेडिकल्स को नश्ट करने का काम करते हैं बतादे हार्ट की सेहत को सुधारने का काम भी काली चाय ही करती है. जीरा इसी तरह काले जीरे में अंटि आक्सिडेंट्स पाये जाते हैं, जो बिमारियों से बचाने में मदद करते हैं और पाचन के लिए भी बहतर होते हैं. काले तिल काले तिल में कैल्शियम, आयरन और मैगनिशियम पाए जाते हैं, जो हड्डियों के लिए बेहत फाइदेमंद होते हैं. काला चना काला चना प्रोटीन, फाइबर और विटामिन से भरपूर होता है, जो पाचन को दुरुस्त बनाने का काम करता है, और हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में भी काला चना और जीरा मददगार होता है. काली दाल काली उड़त दाल में प्रोटीन, फाइबर और फॉलेट पाए जाते हैं, ये त्वेचा के लिए जबरदस्त फाइदेमंद होते हैं, और ब्लड शुगर को कंट्रोल करते हैं. काली मिर्च काली मिर्च में पोश्टिक गुण पाए जाते हैं, ये पाचन के लिए भैतर होती है, और इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाती है. अगर रहना है सेहत बन्द, तो रोजाना खाए ये साथ काली चीजें, इनमें कई जरूरी पोशन तत्वु पाए जाते हैं, ये साथ चीजें खाने से बीपी शुगर भी सब कंट्रोल में रहता है. फिलाल के लिए सेहत नामा में इतना ही शुक्रिया.